हेलो एवरीवन, मैं Sachin vishwakarma. आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए BSc agriculture 5th semester के protected cultivation and secondary agriculture के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आया हूं, जिनका कि आपकी परीक्षा में आने की बहुत ही ज़्यादा संभावना है। ये सभी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, अगर आप लोग इन्हें पढ़ लेंगे तो हो सकता है कि आपकी परीक्षा में ये क्वेश्चंस आ जाएं और आप अच्छे नंबर से पास होंगे। तो इसमें जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो है हरित गृह के लाभों का वर्णन कीजिए, यानी जो greenhouse होता है उसके एडवांटेज क्या हैं, लाभ क्या हैं, उसका वर्णन कीजिए। इसका जो पीडीएफ है मैंने टेलीग्राम पर अपलोड कर दिया है। इन सभी क्वेश्चंस के आंसर आपको हमारे पीडीएफ में मिल जाएंगे, तो आप लोग वहां से जाकर पढ़ लीजिएगा। बाकी क्वेश्चन आप यहां से देख लीजिए। इसके बाद है हरित गृह में सूक्ष्म जलवायु का वर्णन कीजिए। अगला है कि हरित गृह के लिए तापन व शीतलन तंत्र डिजाइन करने के क्या आधार हैं। इसके बाद अगला है हरित गृह में प्रयोग होने वाले विभिन्न सिंचाई तंत्रों का वर्णन कीजिए। ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये ज़्यादातर पूछा जाता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है हरित गृह क्या है, इससे आप क्या समझते हैं, उनके प्रकारों का वर्णन कीजिए। ये क्वेश्चन भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि greenhouse क्या है और उसके टाइप्स के बारे में। इसके बाद अगला है हरित गृह के भीतर जलवायु नियंत्रण पर विस्तार से लिखिए, यानी इसके अंतर्गत जो क्लाइमेटिक कंट्रोल है उसको डिटेल में लिखना है। तो ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। और अगला है हरित गृह में सक्रिय तापन और सक्रिय शीतन का वर्णन कीजिए। इसके बाद अगला क्वेश्चन है एक प्राकृतिक वातायन वाले पॉली हाउस के विभिन्न भागों एवं निर्माण प्रक्रिया का वर्णन कीजिए। अगला क्वेश्चन है greenhouse की रूपरेखा तैयार करते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। ये क्वेश्चन भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये जो दस क्वेश्चन हैं। अगला है कम लागत वाले greenhouse की निर्माण विधि लिखो। तो ये सभी क्वेश्चन जो है लॉन्ग में आ सकते हैं और या तो फिर शॉर्ट में आ सकते हैं, तो आप लोग इसे ज़रूर याद करिएगा। इसके बाद कुछ शॉर्ट नोट हैं जो कि आ सकते हैं। तो इसमें जो पहली शॉर्ट नोट है इम्पॉर्टेंट है प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन, बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, इस पर जो है टिप्पणी लिखने को आ सकती है। अगला है green house effect. Green house effect क्या होता है, यानी greenhouse प्रभाव क्या है। प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन की हिंदी होती है संरक्षित खेती, और green house effect means green house प्रभाव क्या होता है, हरित गृह प्रभाव। अगला है ईएमसी यानी इक्विलिब्रियम मॉइस्चर कंटेंट, और इसके बाद है ड्राइंग एंड डिहाइड्रेशन, यानी सुखाना क्या है और मतलब ड्राइंग एंड डिहाइड्रेशन में अंतर आ सकता है। ड्राइंग क्या होता है, किसी भी पदार्थ को एक निश्चित मा-, निश्चित मात्रा में नमी का निकालना जो है ड्राइंग है। डिहाइड्रेशन मतलब बिल्कुल भी नमी को जीरो परसेंट कर देना डिहाइड्रेशन है। शेडिंग नेट, शेडिंग नेट मतलब छायांकन जाल, ऐसे जाल जो छाया करने के लिए लगाए जाते हैं, तो इस पर भी टिप्पणी आ सकती है। और फॉग कूलिंग क्या होता है, इस पर भी टिप्पणी आ सकती है। तो ये सभी क्वेश्चंस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। बाकी इंपॉर्टेंट टॉपिक पर हम आपको जल्द ही वीडियो प्रोवाइड कराएंगे।